स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर हम आपकी लिए लेकर आए हैं कक्छा आठ प्रकर कारे पुस्तिका में से समग्र मूल्यानकन नंबर भाग एक ये समग्र मूल्यानकन भाग एक और भाग दो दिये गए हैं जिसमें सबसे पहले समग्र मूल्यानकन भाग एक है भाग एक में पहला प्रश्ण है रेखां की सब्दों के समान अर्थ वाले सब्द लिखकर वाग के पूरे कीजिए कुछ लोग दोस्त को खाली जगे भी कहते हैं तो खाली जगे में दोस्त को मित्र लिख सकते हैं सखा लिख सकते हैं ख, भोजन को खाली स्थान भी कहते हैं, तो यहां खाना आ जाएगा, भोजन को खाना भी कहते हैं, प्रश्ण नमबर दो, रेखांकि सब्दों का विलोम सब्द खाली स्थान में भरिये और वाक्य पूरा कीजिए, यह है पुस्तक नई नई बलकी, यहां नई जो अंडरलाइ कर रखा है, इसका विलोम सब्द भरना है, तो नई का विलोम सब्द पुरानी हो जाएगा, और वाक्य बन जाएगा, यह है पुस्तक नई नई बलकी, पुरानी है, ख, इस गाम में एक नहीं, एक का विलोम सब्द अनेक होता है, एक नहीं, अनेक सुन्दर घर हैं, संयुक् इन में से हमने सब छांट का लिखे हैं प्रश्ण नमर चार है निमले लिखीत वाक्यों में परियुक्त क्रिया सब्द एवं काल ढून कर लिखिए पहला वाक्य है रानु कल गाना गाएगी इसमें से क्रिया सब्द है गाएगी और काल है इसमें गाएगी का मतलब पविश्यत काल दूसरा है उदै दोड रहा है क्रिया सब्द है दोड रहा है और काल वर्तमान काल सभी लड़कों ने नत्य किया, क्रिया सब्द नत्य किया आएगा, और काल आएगा, भूत काल प्रश्ण नमर पाँच है, निमने की सब्दों के वचन बदल कर लिखिये गाडियां, गाडियां का वचन बदल का लिखेंगे ये बहुचन है, एक वचन में लिखेंगे गाड़ी चपल, चपल एक वचन है, इसका बहुचन लिखेंगे चपले प्रश्ण मर छे, निम ने लिखे सब्दों के विलोम सब्द लिखिए आलसी का विलोमसब्द चोस्त, बीतर का विलोमसब्द बाहर, उठाना का विलोमसब्द गिराना, खोलना का विलोमसब्द बंद करना प्रश्ण नमर साथ है नीचे दिये गए गध्यांस को पढ़कर प्रश्णों के उत्तर दीजिए गध्यांस पढ़ते हैं पहले एक मलदूर ने पूरे दिन कड़ी मेहनत करके जो रुपिया कमाया उसे अपनी फटी पुरानी चादर के कोने में बांध कर बस्ती की और चल पड़ा बहुत तूर उसने अपने कच्छे जोंपड़े के धुएं को आकास में चक्कर काड़ते देखा और देखते ही समझ गया कि मा उसके लिए खाना बना रही है उसके घर में उसकी बूड़ी मा के अलावा और कोई सगा सम्मंधी नहीं था उसके घर में सिवाए एक चूले के और दो चार बरतनों के अलावा और कोई साथ सामान नहीं था मगर फिर भी वहे खुस था सामने की सड़क पर बारात जा रही थी सामने बारात को देखकर वे कल्पना में हो गया कि एक दिन उसका भी ब्याय होगा और वेह भी ऐसे ही बारात लेकर निकलेगा उसके साथ साथ बाजे बज रहे होंगे तभी किसी ने उसकी पीट पर हाथ मारते हुए उसे पीछे हटने को कहा बस जैसे उसका सपना ही तूट गया प्रशन है गरीब मजदूर ने अपने कच्चे जोंपड़े से निकले दुएं को कहा चक्कर काटते हुए देखा दर्ती में, आकास में, जोंपडी में तो आकास में देखा था उसने यहां हम सही कनिशान लगा देंगे प्रशन नमर दो, वह मजदूर किसको देखकर अपने ब्याय की कल्पना करने लगा पूडी मा को, अपने सगे संबंदी या बारात को तो बारात को यहां हम सही कनिशान लगा देंगे मजदूर के ब्याय की कल्पना कहां मिल गई, धूल में, पानी में, सड़क में दूल में मिल गई, प्रश्ण नम्मर चार, समान अर्थवाले सब्दे लिखिए, ब्या का मतलब साधी, मा का मतलब माता, सिवाय का मतलब केवल, सगा सम्मंदी का मतलब रिष्तेदार, तो इस तरह से था ये बच्चों, समगर मुल्यानकन का भाग नमबर एक, इसी तरह से हम ले करके आएंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल से धन्यवाद,